संसाधन भूगोल के पेपर के अंतर्गत मत्स्य के टॉपिक को आज शुरू करते हैं, जिसमें प्रथमतः मत्स्य के विभिन्न प्रकार और उनके उत्पादों की चर्चा करेंगे। मछली एक प्रोटीन से भरपूर भोजन होती है, जिसकी चर्बी भी शक्ति प्रदायक होती है। इसमें जो लाभप्रद चर्बी पाई जाती है, स्वास्थ्य के लिए अच्छी रहती है। मछली में कई तरह के आवश्यक खनिज भी मिलते हैं, जैसे लोहा, कैल्शियम, आयोडीन, तांबा, मैग्नीशियम, फास्फोरस काफ़ी मात्रा में होती है। मछली खासकर कोड मछली के लीवर का ऑयल, तेल जो है विटामिन ए और डी का समृद्ध स्रोत है। विश्व की करीब तीन चौथाई मछली का उपयोग भोजन के रूप में होता है। मछलियों के डिब्बाबंदी करने के बाद जो अवशिष्ट बचते हैं, उससे तरह तरह के गोंद या तेल या उर्वरक भी बनाए जाते हैं या पशुओं के आहार बनाए जाते हैं। <clears throat> व्हेल मछली से भी उसकी जो चर्बी मिलती है उससे मार्गरीन, पेंट्स, स्याही, अन्य उत्पाद बनते हैं, लिनोलियम वगैरह। स्तनपायी सागरीय जीव जैसे सील और वालरस से उत्तम क्वालिटी के समूर युक्त कपड़े बनाए जाते हैं। और मत्स्य उद्योग के कारण मत्स्य से जुड़े जहाज़ निर्माण उद्योग को भी बढ़ावा मिलता है। तो ये सब आर्थिक और मनुष्य जीवन में इस मत्स्य के महत्व को दर्शाता है। मछली की कई तरह की प्रजातियां हैं, इसको इस आधार पर तीन प्रकार में बांट सकते हैं। पहली है लवणीय जल की मछलियाँ। लवणीय जल की मछलियों में पहली मैलेज पेलेजिक मछलियाँ होती है, जो सागर की सतह या इसके आसपास मिलती हैं। शीतोष्ण कटिबंध के सागरीय जल में बहुत प्रकार की मछलियाँ मिलती हैं, लेकिन सबसे अधिक संख्या में मिलने वाली हेरिंग मछली है, जो ज़्यादा लंबी नहीं होती, एक फीट या इसके इससे कम या इससे सवा फीट के आसपास लंबी होती है, लेकिन काफ़ी पौष्टिक और स्वादिष्ट होने से और बड़ी मात्रा में मिलने से सस्ती होती है, इसलिए महत्वपूर्ण है। लेकिन जल्दी ही ख़राब भी होती है, इसलिए इसको या तो तुरंत बाज़ार में भेज भेजना होता है, नहीं तो इसको है ना ठंडे रेफ्रिजरेट करना पड़ता है, ठंडा करना पड़ता है, गोदाम में रखना पड़ता है।
इसके, इस मछली के विशाल समूह पाए जाते हैं जो चौदह गुणा छः किलोमीटर के एरिया में फैले हुए हो सकते हैं। तो ये तो एक हेरिंग मछली थी, ऐसी ही दूसरी है मैकरेल मछली जो करीब सवा फीट लंबी होती है। ये भी एक पेलेजिक है, मछली है। ये भी उसी की तरह स्वादिष्ट लेकिन जल्दी ख़राब होने वाली होती है। रात में समुद्र की सतह पर इस, ये मछलियाँ जब चलती हैं तो उसकी रिफ्लेक्शन से ये पहचानी जाती हैं। अन्य कई पेलेजिक मछलियाँ हैं जिसमें सार्डाइन, पिलखाड़, ब्रिसलिंग, एनकोवी एनकोवी ज़्यादातर एनकोवी पीरू के तट के आसपास मिलती है और ये अन्य मछलियों के भोजन या उर्वरक तेल आदि बनाने में काम आती है। अपनी अत्यंत तेलीय प्रकृति के कारण तेलयुक्त होने से मैनहेडन मछली की ओर पहले के ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था, लेकिन आजकल जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका की तीस प्रतिशत मछलियों की जो पकड़ है वो ये है ना मैनहेडन के रूप में होती है। इससे पशुओं का भोजन बनता है या उर्वरक बनाने में काम आती है। इसमें नाइट्रेट और फास्फोरस काफ़ी मात्रा में होता है। मैकरल परिवार का एक विशाल सदस्य ट्यूना मछली है जो कि तीन से चार मीटर लंबी होती है। जापान, हिंद महासागर, अमेरिकी महाद्वीप के पश्चिमी तट के गहरे भागों में मिलती है और अधिकांश हिस्सा इसे डिब्बाबंद करने में चला जाता है। मछलियों का दूसरा रूप है डिमर्सल मछलियाँ, जो सागरीय मछलियों में वे सागर के फर्श पर रहने वाली होती है। आमतौर पर बहुत ज़्यादा नहीं, उथले सागर के फर्श पर रहती हैं। उनमें सबसे महत्वपूर्ण मछलियों में कॉड है जो डेढ़ मीटर लंबी होती है और ये अत्यंत स्वादिष्ट पौष्टिक होने के साथ साथ इसमें इससे विटामिन ए और डी के कैप्सूल बनाए जाते हैं। यूएसए कनाडा के पूर्व की ओर न्यू फाउंडलैंड में जो ग्रांड, उसके आसपास जो ग्रांड बैंक का एरिया है वहाँ ये मछली काफ़ी मिलती है। अन्य जो डिमर्सल मछलियाँ हैं, डिमर्सल मछलियों के अन्य प्रकारों में हेडक या halibut, hake, flat fish, cat fish, dog fish इत्यादि हैं। मछलियों का दूसरा वर्ग है जिसे कहते हैं ताज़े जल की मछलियाँ। ताज़े जल की मछलियाँ मतलब जो सागर से बाहर तालाबों में, नदियों में होती है या खेतों में भी हो जाती है, जहाँ पे पानी खड़ा है उसमें। उत्तरी अमेरिका, यूरोप में ट्राउट, पर्च, पाइक, सैलमन ये इनका शौक किया तौर पर इनका शिकार किया जाता है आंतरिक भागों में। सीआईएस जो है, पूर्व सोवियत संघ यानी कि रूस और दूसरे संबंधित देश, वहाँ मांस और अंडों के लिए स्टर्जियन मछली कैस्पियन सागर से पकड़ी जाती है, बड़ी फेमस है वहाँ के लिए। चीन, जापान की नदी, झील, धान के खेतों में और मत्स्य कृषि करके भी मछली इन देशों में पकड़ी जाती है। मुख्य मुख्य जो है प्रकार है वो कार्प है।
भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश में कुल जो मछली पकड़ने का एक तिहाई हिस्सा आंतरिक मत्स्य से आता है, बड़ा हिस्सा है। फिर तीसरा जो प्रकार है वो मछलियों का एनाड्रोमस मछलियाँ है, जो सागर और स्थल दोनों भागों पर बारी बारी में अपना जीवन चक्र पूरा करती हैं। इनमें सबसे महत्वपूर्ण सैल्मन मछली है, जो कि उत्तरी अमेरिका में अलास्का से ओरेगन के तट तक मिलती हैं। ये अंडे देने के लिए नदियों में नदियों में यानी कि स्थलीय भागों, महाद्वीपीय भागों में अंदर दूर तक जाती हैं। ये अत्यंत कीमती महत्वपूर्ण मछली है और एनाड्रोमस मछलियों में सर्वप्रमुख भी है। मछली के, मछली की पकड़ने की जो विधियाँ हैं, आजकल यंत्रीकृत विधियाँ ज़्यादा हैं तो उनमें एक विधि है ड्रिफ्टिंग। ये ड्रिफ्ट एक प्रकार का नेट है, जो ड्रिफ्ट नेट बोलते हैं, ये जाल, वो टेनिस का जाल जैसे होता है, वो लंबा है ना, ऊर्ध्वाधर लंबा खड़ा हुआ, उस रूप में लटकता रहता है सागर में। और इनके ऊपरी किनारे पर इनको तैराने के लिए उत्प्लावक लगा देते हैं और नीचे वजन लगे होते हैं ताकि ये सीधी रहे जाल और ऊपर तैरता रहे, उसके लिए उत्प्लावक लगा दिया। ये सागर तल से कुछ मीटर नीचे रहते हैं और पेलेजिक मछलियों को पकड़ने में काम आते हैं। दूसरी विधि है ट्रोलिंग। ये बैग जैसी आकृति का ट्रोल होता है, ट्रोल जाल या ट्रोल नेट। ये फर्श की, सागर के फर्श की मछलियों को पकड़ने की विधि है। इसके जाल के मुंह पर यहाँ भी उत्प्लावक लगे होते हैं और नीचे वजन लगा होता है ताकि यानी जाल तैरता रहे और वो नीचे सीधा रहे। तीसरा जो विधि है वो सीनिंग है। इस प्रकार के मत्स्य जाल ड्रिफ्ट तथा ट्रोल जालों के बीच की विशेषताएं रखते हैं। इन दोनों उपरोक्त दोनों विधियों के बीच की है ना सम्मिलित विशेषताएं रखते हैं। अधिकतर सीनिंग जाल का उपयोग सागर तल पर मत्स्य हेतु किया जाता है। सागर ये क्षेत्रों में ज़्यादा यूज़ होता है। फिर जो पुरानी विधि है लाइनिंग है ना, आप तार लेके बांध कर अपने उस पर कोई कोई चीज़ भोजन वोजन लटका कर मछली को आकर्षित करते हैं। तो उससे ट्रोल वगैरह से पहले ये महत्वपूर्ण विधि थी। अब उबड़ खाबड़ सागर तल में अब भी कई प्रकार की डिमर्सल मछलियों को पकड़ने के लिए अब भी लाइनिंग का प्रयोग करते हैं। आजकल वो पुरानी लाइनिंग की बजाय लॉन्ग लाइन यूज़ होती है, जिसमें पाँच से लेकर पाँच हज़ार तक हुक हो सकते हैं। मशीनों से काम किया जाता है, इसलिए ये दोनों सिरों पर उत्प्लकाव उत्प्लावकों से जुड़ी होती है ताकि ये तैरता रहे। मत्स्य के प्रकार देखें।
तो एक मत्स्यन है पेलेजिक मत्स्यन, यानी कि सागर की सतह पर पकड़े मिलने वाली जो मछलियों के झुंड हैं, उनको पकड़ने के लिए किया जाने वाला जो प्रक्रिया है, अपनाई जाने वाली प्रक्रिया है, वो पेलेजिक मत्स्यन है। ये तट के आसपास या सागर में ड्रिफ्टिंग या सीनिंग विधियों से इसको किया जाता है। पेलेजिक मछलियाँ क्या होती हैं, वो माइग्रेट करती है, प्रवास करती है, जिसके कारण मछुआरों की गति गतिविधियों का का एक वार्षिक प्रारूप विकसित होता है। आंतरिक भाग में, सागर में, इधर या सागर में भी ठंडे या गर्म सागर में ऐसे माइग्रेशन करती है। तो दूसरा मत्स्यन का प्रकार है डिमर्सल। उथले सागरों के अपेक्षाकृत गहरे शीतल भाग 40 मीटर की गहराई पर फर्श पर डिमर्सल या सफ़ेद मछली पाई जाती है। ये आमतौर पर प्रवास नहीं करती, एक स्थान पर रहती हैं और बड़े झुंडों में भी नहीं होती हैं। समतल फर्श पर ट्रॉलिंग द्वारा, नहीं तो चट्टानी फर्श हो तो लॉन्ग लाइनिंग के द्वारा मछलियाँ इन पकड़ी जाती हैं। एक मत्स्य पकड़ने की जो ट्रिप होती है जलयान में, वो कई कई महीनों या हफ्तों तक चल सकती है। इसलिए ऐसे बड़े मछली पकड़ने के जहाज़ बड़े और भंडारों से युक्त होते हैं, उनमें प्रोसेसिंग की और फ्रिज की सुविधाएँ होती हैं। तीसरा जो मछली की पकड़ने की विधि है प्रकार है, वो है उपतटीय मत्स्यन, इनशोर फिशिंग। नदियों के निचले भाग तथा तट के निकट उथले सुरक्षित भागों में गर्म या ठंडे दोनों ही प्रकार के जलवायु प्रदेशों में ये मत्स्यन किया जाता है। तो तटीय गाँव के सभी लोग इस प्रकार की करते हैं। पार्ट टाइम मछुआरों की अधिकतम संख्या ऐसी ही होती है। ये एक अपेक्षाकृत कम यंत्रीकृत और कम दक्ष विधियों का प्रयोग करते हैं। गर्म इस प्रकार के मत्स्यन में पेलेजिक और डिमर्सल दोनों मछलियाँ पकड़ी जाती हैं। उत्तरी अमेरिका में तटवर्ती जल तथा नदियों के आर पार जाल लगाकर एनाड्रोमस सैल्मन मछलियाँ भी पकड़ी जाती हैं। विभिन्न प्रकार की शेलफिश भी पकड़ते हैं उपतटीय क्षेत्र में मछलियों में, उनमें है ना हार्ड बॉडी कवर वाली जो मछलियाँ जान पानी के जीव हैं, वो शेलफिश वगैरह में आते हैं। इनमें श्रिम्प, झींगा, लॉबस्टर, केकड़ा, है ना, ये सब और क्लैम, मसल, स्कैलप आदि ये सब शामिल हैं।
फिर चौथी मत्स्यन का चौथा प्रकार है, वो है ताजे जल में। नदी, झील, तालाब में, धान के खेतों में मछलियाँ पकड़ी जाती हैं या कई बार उनको पाला जाता है बीज छोड़कर। सैलमन इसका अपवाद है। सैलमन ताजे जल और सागर में भी रहता है। ठंडे क्षेत्रों में ट्राउट, सैलमन, हेरिंग आदि मुख्य मछलियाँ हैं जो ताजे जल में में मत्स्यन किया जाता है यहाँ। पूर्व सोवियत संघ या रूस और उस उन देशों में स्टर्जियन मछली आंतरिक जल भागों में कैस्पियन सागर वगैरह में पकड़ी जाती है। झीलों तालाबों में भी पकड़ी जाती है। कैस्पियन सागर के साथ वोल्गा, नीपर आदि नदियों के साथ उत्तरी सा, उत्तरी अमेरिका में सेंट लॉरेंस, मिसिसिपी या यूरोप की डेन्यूब नदियाँ हैं, उनमें इस प्रकार का मत्स्यन किया जाता है। मत्स्यन के अतिरिक्त अन्य सागरीय उत्पाद भी प्राप्त होते हैं, जैसे व्हेल मछली को पकड़ना, उसको व्हेलिंग कहते हैं, है ना। ये कई प्रकार की व्हेल मछलियाँ हैं। ये मछली न होकर अपेक्षा के हम मछली कह देते हैं, लेकिन ये है ना स्तनपायी प्राणियों में आता है। मुख्यतः व्हेल को आर्कटिक अंटार्कटिक क्षेत्र के जल में देखा जाता है, पाया जाता है, वहीं से इनको पकड़ा भी जाता है। सबसे बड़े देश हैं जापान और सीआईएस। आजकल सीआईएस में बड़ी भूमिका उसकी रूस है ना, रूस इस क्षेत्र में काम करने वाला बड़ा देश है, जापान और रूस। तो कई देशों ने उन्नीस सौ सड़सठ में व्हेल के शिकार को बंद कर दिया था क्योंकि व्हेल की संख्या तेज़ी से कम होने लगी थी, है ना। आजकल आर्कटिक सागर में व्हेल की संख्या कम होने से अंटार्कटिक सागर सागरीय क्षेत्र में ये ज़्यादा व्हेल की पकड़ की जाने लगी है। फिर अन्य सागरीय मछलियाँ या जीव प्राणियों में सील मछलियाँ हैं जो उभयचर प्राणी हैं, जिसका समूर के लिए यानी कि जिसकी स्किन के लिए और तेल प्राप्ति के लिए शिकार किया जाता है। ये भी ठंडे आर्कटिक अंटार्कटिक सागरों में मिलते हैं। 1911 का सील समझौता हुआ था विश्व के देशों के बीच, तो वहाँ उसके अंतर्गत उथले सागर में मिलने वाली सील मछलियों को पकड़ने पर मनाही की गई और मादा सील मछलियों को भी पकड़ने पर रोक लगाई गई। सील पकड़ने वाले मुख्य देशों में कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका, ग्रीनलैंड, नॉर्वे आदि हैं। फिर है एक और सागर का एक और उत्पाद है पर्लिंग यानी कि मोती प्राप्त करना।
उष्ण कटिबंधों के अपतटीय मत्स्यन का एक रूप है। उष्ण कटिबंधों में होती है मोती का उत्पादन। ओरिजिनल जो प्राकृतिक मोती है वो ओयस्टर नाम के प्राणी से प्राप्त होते हैं। यद्यपि ठंडे और गर्म प्रदेशों की कुछ मत्स्य प्रकार की प्रजाति के जो जीव हैं, उनसे भी मोती प्राप्त किया जाता है। श्रेष्ठ प्रकार का मोती फारस की खाड़ी, यानी कि सऊदी अरब और ईरान के, ईरान इराक के बीच की जो खाड़ी है, श्रीलंका, जापान, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी क्वींसलैंड राज्य, उत्तरी वेनेजुएला से प्राप्त की जाती है। प्राकृतिक मोतियों के अभाव में जापान के कोकिची मिकीमोटो नामक जब व्यक्ति ने कृत्रिम मोती बनाने का, का आविष्कार किया था। युवा ओयस्टर प्राणी को इकट्ठा करके उनमें मदर ऑफ पर्ल के है ना कुछ कण डाल दिए जाते हैं और जालीदार केस में रखकर उथले सागरीय उथले तटीय जल में रखा जाता है, जहाँ कुछ वर्षों में कृत्रिम मोती का निर्माण हो जाता है, बन जाता है। जापान में ये उद्योग है, वहाँ का होन्शु द्वीप है, उसमें ये बड़े स्तर पर किया जाता है। फिर उष्ण प्रदेशों अन्य अन्य भी उत्पाद हैं जो सागर से प्राप्त होते हैं, जैसे उष्ण प्रदेशों के गर्म जल और प्रवाल भित्तियों के क्षेत्र में प्रवाल भित्तियाँ प्राप्त होती हैं, लेकिन इन सागरों में स्पंज भी मिलते हैं जो कि 12 से 55 मीटर की गहराई पर मिलते हैं। ये जीवों के रेशेदार कंकाल होते हैं वस्तुतः, स्पंज के रूप में देखिए हम यूज़ करते हैं इनको। विश्व का अधिकांश प्राकृतिक स्पंज फ्लोरिडा यूएसए के पास तटवर्ती क्षेत्र में और वेस्ट इंडीज से प्राप्त होता है। हालांकि कुछ अन्य सागर जैसे भूमध्य सागर, एड्रियाटिक सागर, लाल सागर में भी प्राप्त होता है। कुछ समुद्री खरपतवार जिसको सीवीड बोलते हैं, वो भी भोजन के रूप में काम आती है, है ना। इनका उपयोग पशुओं को पशु आहार बनाने के लिए किया जाता है, किंतु अन्य औद्योगिक उपयोग भी हैं इनके। जिलेटिन, गोंद, पेंट, आयोडीन, श्रृंगार की वस्तुएं, उर्वरक बनाने के, तो सागर से सीवीड ये भी इकट्ठे किए जाते।